हेलो बच्चों, गणित की कक्षा में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। बच्चों, अभी तक आपने तीन अंकों की संख्याओं को लिखना तथा पढ़ना सीखा। साथ ही आपने तीन अंकों की संख्याओं की तुलना करना सीखा। आपने जाना कि हम किस तरह से छोटी संख्या तथा बड़ी संख्या में अंतर कर सकते हैं। बच्चों, आज हम तीन अंकों की संख्याओं के स्थानीय मान के बारे में जानेंगे। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। बच्चों, तीन अंकों की संख्याओं में तीन स्थान होते हैं। इकाई का स्थान, दहाई का स्थान तथा सैकड़े का स्थान। Ones place, tens place and hundreds place. इकाई का अर्थ होता है एक, दहाई का अर्थ होता है दस तथा सैकड़े का अर्थ होता है सौ। चलिए बच्चों, इसे कुछ उदाहरणों द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। हमारे पास एक संख्या दी है जिसमें इकाई के स्थान पर पाँच, दहाई के स्थान पर तीन तथा सैकड़े के स्थान पर चार है, यानी कि चार सौ पैंतीस। अब बच्चों, इसका स्थानीय मान ज्ञात करने के लिए हमें देखना है कि सैकड़े के स्थान पर क्या अंक है। यहाँ सैकड़े के स्थान पर है चार, इसलिए हम इसे गुना करेंगे सौ से, क्योंकि सैकड़े का अर्थ होता है सौ तथा चार का अर्थ होता है चार, यानी कि चार गुना सौ। दहाई के स्थान पर हमारे पास है तीन, लेकिन बच्चों आपको मालूम है ना, दहाई का अर्थ होता है दस, इसलिए हम कहेंगे तीन गुणा दस तथा इकाई के स्थान पर है पाँच, इसलिए हम लिखेंगे पाँच गुना एक।
तो बच्चों, हम इसे विस्तारित रूप में लिखेंगे चार गुना सौ यानी कि चार सौ जमा तीन गुना दस यानी कि तीस जमा पाँच गुना एक जो कि बराबर होता है पाँच। तो बच्चों 435 का विस्तारित रूप है 400 जमा तीस जमा पाँच। एक और उदाहरण लेते हैं। हमारे पास संख्या दी है दो सौ छप्पन, इसलिए हम इसे विस्तारित रूप में लिखेंगे। सैकड़े के स्थान पर है दो, दो गुना सौ, दहाई के स्थान पर है पाँच, पाँच गुना दस तथा इकाई के स्थान पर है छः, जिसे हम लिखेंगे छः गुना एक। तो बच्चों दो सौ छप्पन का विस्तारित रूप होगा दो सौ जमा पचास जमा छः। चलिए बच्चों एक और उदाहरण लेते हैं। हमारे पास संख्या दी है पाँच सौ छियालीस, जिसे हम लिखेंगे पाँच सौ जमा चालीस जमा छः। एक और उदाहरण देखते हैं, नौ सौ सत्तर, इसे हम विस्तारित रूप में लिखेंगे नौ सौ जमा सत्तर जमा ज़ीरो, क्योंकि बच्चों इकाई के स्थान पर शून्य है। चलिए बच्चों अब विस्तारित रूप से दी हुई संख्या को संख्या रूप में लिखने का प्रयास करते हैं। हमारे पास संख्या दी है नौ सौ जमा अस्सी जमा दो। इसे संख्या रूप में लिखने के लिए हम देखेंगे कि इकाई के स्थान पर कौन सा अंक आएगा, दहाई के स्थान पर कौन सा अंक आएगा तथा सैकड़े के स्थान पर कौन सा अंक आएगा। इकाई के स्थान पर यहाँ पर आएगा दो, जबकि दहाई के स्थान पर आएगा आठ और सैकड़े के स्थान पर आएगा नौ। तो बच्चों ये संख्या होगी नौ सौ बयासी।
एक और उदाहरण लेते हैं। हमारे पास दिया है सात सौ जमा ज़ीरो ज़ीरो जमा पाँच। बच्चों, यहाँ पर दहाई के स्थान पर शून्य शून्य या ज़ीरो ज़ीरो है, जिसका अर्थ होगा दहाई के स्थान पर शून्य आएगा। इकाई के स्थान पर पाँच होगा, दहाई के स्थान पर शून्य होगा तथा सैकड़े के स्थान पर सात होगा। तो बच्चों, ये संख्या होगी सात सौ पाँच। एक और उदाहरण लेते हैं। हमारे पास दिया है आठ सौ जमा बीस जमा ज़ीरो। यहाँ इकाई के स्थान पर ज़ीरो है, दहाई के स्थान पर दो है तथा सैकड़े के स्थान पर आठ है। तो बच्चों, ये संख्या होगी आठ सौ बीस। बच्चों, इसी तरह के बहुत से उदाहरण लें तथा उन्हें विस्तारित रूप में लिखने का प्रयास करें। साथ ही कुछ संख्याएँ विस्तारित रूप में लें तथा उन्हें संख्या रूप में लिखने का प्रयास करें।